तुम्हारा मन व्याकुल न हो। दोस्तों, आप सब लोगों को जय मसीह की। आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं निराशा के बारे में। दोस्तों, निराशा एक ऐसी स्थिति है जो असफलता के कारण हमारे अंदर पैदा होती है। जब लोग कई बार किसी काम में असफल हो जाते हैं तो वो निराश हो जाते हैं, या फिर जो सपने उन्होंने देखे होते हैं वो सपने जब उनके जीवन में पूरे नहीं होते हैं तो वो निराश हो जाते हैं, या फिर जो वो चाहते थे वो उनके जीवन में नहीं होता है तो वो निराशा में चले जाते हैं। दोस्तों, हो सकता है आज आप भी निराशा का सामना कर रहे हों, अपना जीवन निराशा में व्यतीत कर रहे हों। दोस्तों, मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, यदि आप यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो आपको निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह आपसे प्यार करते हैं और वो आपको निराशा में जीवन व्यतीत नहीं करने देंगे। वचन में लिखा है, जो कोई प्रभु पर विश्वास करता है वो कभी लज्जित नहीं होता है। दोस्तों, यिर्मयाह की किताब में यदि हम पढ़ते हैं 20वें अध्याय 14वें पद से यदि हम आगे पढ़ते हैं तो वहां पर हमें देखने को मिलता है कि भविष्यवक्ता यिर्मयाह भी निराशा का सामना कर रहे हैं और वो अपने आप को कोसते हैं। वहां पर वो परमेश्वर को भी कहते हैं कि प्रभु, तूने मुझे धोखा दिया है और श्रापित हो वो दिन जिस दिन मैंने इस धरती पर, जिस दिन मैं इस धरती पर पैदा हुआ, मैं अपनी माँ के गर्भ में ही क्यों नहीं मर गया, मेरी कब्र मेरे माँ के गर्भ में ही क्यों नहीं बन गई। मैं क्या दुख झेलने के लिए, क्या निराशा देखने के लिए, क्या शोक मनाने के लिए, क्या परिश्रम करने के लिए इस धरती पर आया हूं? और भविष्यवक्ता यिर्मयाह बहुत ज्यादा निराश हो जाते हैं। परंतु आगे जब हम पढ़ते हैं यिर्मयाह 29 में, वहां पर प्रभु उनसे कहते हैं, जो कल्पनाएं मैंने तुम्हारे विषय में की हैं उन्हें मैं जानता हूं, वे हानि की नहीं परंतु लाभ की हैं। तो मेरे प्रियो, परमेश्वर ने जो कुछ कल्पनाएं आपके विषय में की हैं वो आपकी हानि की नहीं है, वरन आपके लिए लाभ की हैं। जो कुछ आपके जीवन में हो रहा है वो सब कुछ आपके लिए भलाई उत्पन्न करेगा। भजन संहिता 34:18 में लिखा है कि यहोवा टूटे मन वालों के करीब रहता है। दोस्तों, जिनका मन टूटा हुआ है, जो निराशा में है, जो उदासी में है, वो ये ना सोचे कि परमेश्वर उनसे दूर चला गया है, परंतु परमेश्वर उनके और करीब है। परमेश्वर चुप है, इसका मतलब ये नहीं कि वो कुछ नहीं कर रहे हैं, वो आपके भविष्य को अच्छा बनाने के लिए काम कर रहे हैं। रोमियो 10:11 में इस प्रकार से लिखा है कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा, जो कोई उस पर विश्वास करेगा वह कभी भी लज्जित न होगा। दोस्तों, यदि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो आपको कभी भी लज्जित नहीं होना पड़ेगा, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह आपके साथ में होंगे। दोस्तों, यदि आप निराश हैं आज अपने जीवन में, यदि आपका मन व्याकुल है, तो यूहन्ना 14:1 में लिखा है कि तुम्हारा मन व्याकुल न हो। तुम परमेश्वर पर विश्वास रखते हो, तुम मुझ पर भी विश्वास रखो। दोस्तों, प्रभु कहते हैं कि तुम्हारा मन व्याकुल न हो, मुझ पर विश्वास रखो, मैं तुम्हें निराशा से बाहर निकालूंगा, मैं तुम्हें इस परिस्थिति से बाहर निकालूंगा। जिस परिस्थिति में तुम हो आज, हमेशा उसमें नहीं रहोगे। रात के बाद सुबह आएगी, दुख के दिन खत्म होने वाले हैं, अब सुख के दिन आपके जीवन में आने वाले हैं। मेरे प्रियो, निराशा पे मन न लगाएं, अपनी अपनी उन परिस्थितियों पे मन न लगाएं, बल्कि प्रभु के वचन पर अपना मन लगाएं। तो प्रभु यीशु मसीह आपको हर एक निराशा से छुटकारा देंगे, क्योंकि जो कल्पनाएं वो आपके विषय में उन्होंने की हैं वो आपकी भले के लिए हैं, वो आपकी हानि के लिए नहीं है। हो सकता है आपने असफलताओं का सामना किया हो, हो सकता है आपने जो कुछ सोचा वो नहीं हुआ, लेकिन मेरे दोस्तों अभी भी यीशु मसीह आपकी नाव पर हैं और वो आपकी नाव को डूबने नहीं देंगे। वो आपकी नाव को फिर से स्थिर करेंगे और उसे किनारे पर ले जाएंगे। सो मैं आपसे कहना चाहूंगा, आप निराशा में अपना जीवन व्यतीत न करें, आप हंसी खुशी से अपना जीवन व्यतीत करें, प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलना शुरू करें, इन वचनों को आप याद करें। आइए हम दुआ करें। प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद करते हैं। जितने भी लोग प्रभु आज आप आज निराशा में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, प्रभु आप उन्हें निराशा से बाहर ले आए प्रभु, और उनकी निराशा को आप आशा में बदल दें। पिता परमेश्वर प्रभु तेरा धन्यवाद करते हैं। हर एक बात में आपको आदर महिमा देते हुए प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।